बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूअर्स, एक ही मटेरियल से तीन तरह के lunch box ideas की रेसिपी लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपको इंशाल्लाह ये रेसिपी बेहद पसंद आएगी, काम आसान हो जाएगा और बच्चों के lunch box भी बनाने के लिए जल्दी से बन भी जाएगा और बेहतरीन किस्म के तीन आइडियाज़ भी आपको मिल जाएंगे। बहुत ही सिंपल, आसान सी, मज़ेदार किस्म की रेसिपी है। फुल वॉच कीजिएगा ताकि कोई भी स्टेप आपसे मिस ना हो सके। तो यहाँ पे मटेरियल बनाने के लिए हमने आधा किलो आलू बॉयल कर लिए। आलूओं को छील कर मैंने थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दिया था। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर कुछ मसाले शामिल करने हैं। एक टीस्पून सुरख मिर्च पाउडर शामिल कर देंगे, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून खुश्क धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करने के बाद हाफ़ टी स्पून अदरक का पाउडर और हाफ़ टी स्पून लहसुन का पाउडर शामिल करेंगे। एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। लहसुन अदरक का पाउडर नहीं है ना, तो आप इसकी जगह पे एक टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट भी शामिल कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर शामिल कर देंगे और हाफ़ टी स्पून शामिल कर देंगे कुटी हुई लाल मिर्च। और इसका थोड़ा फ्लेवरफुल बनाने के लिए एक टीस्पून सिरका शामिल कर देंगे। सिरका की जगह पे आप आमचूर पाउडर ले सकते हैं या लीमू का इस्तेमाल कर सकते हैं या चाट मसाला भी ले सकते हैं। जो भी चीज़ घर में अवेलेबल है आप उसके ज़रिए इसको थोड़ा सा चटपटा बना सकते हैं। एक टीस्पून यहाँ पे सोया सॉस शामिल कर देंगे और साथ ही एक teaspoon red chilli sauce add कर देंगे। एक डिफरेंट सा टेस्ट आ जाएगा इस मटेरियल के अंदर। और उसके बाद हमने यहाँ पे 200 ग्राम ले लिया है चिकन, जिसको जस्ट बॉयल किया है और उसको श्रेड कर लिया है। इसके अंदर शामिल करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड कर देंगे। दो से तीन अदद बारीक कटी हुई हरी मिर्चें भी शामिल करके एक मुट्ठी इसके अंदर शामिल कर देंगे हरा धनिया। हरा धनिया अच्छे तरीके से धोकर काट के हमने बास्केट में रख दिया था ताकि इसका सारा पानी निचड़ जाए। अब हमने क्या करना है, मैशर ले लें। मैशर से अच्छे से मिक्सिंग कर लें या आप हाथों का इस्तेमाल कर लें। बस मिक्सिंग इतनी अच्छे से करनी है कि सारे मसालों का फ्लेवर मटेरियल के अंदर आ जाए और ये सारा मटेरियल अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ पे हमने इसको तो मटेरियल को तैयार कर लिया है। तो पहली किस्म का लंच आप कैसे बनाएंगे, एक सॉस फटाफट से तैयार करेंगे केचप, मायोनीज़ और हरी चटनी की। उसके अंदर कैबेज डाल देंगे। तो केचप मायोनीज़ मैंने चार चार टेबल स्पून ले लिया, एक टेबल स्पून हरी चटनी ली थी और आधा कप ले लिया था। ये जो कैबेज होता है ना बड़ी कटा हुआ, वो शामिल करके सॉस को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके अंदर कैबेज डाल के इसको भी रखेंगे एक साइड पे। और अब हमने ब्रेड के स्लाइसेस ले लेने, इसके ऊपर इस मटेरियल को अच्छे से फैला देना है। तो यहाँ पे मैंने हाथों की मदद से इसलिए फैलाया कि बहुत अच्छे से स्प्रेडिंग हो जाएगी और हल्का सा अगर आप पानी लगा लेंगे ना हाथों पे तो आपको ये स्प्रेड करना आसान हो जाएगा। उसके बाद दूसरे स्लाइस में हमने सॉस लगा देनी है और सैंडविच बनाकर रख लेंगे। दो अदद अंडे ले लेंगे, उसके अंदर एक चुटकी नमक शामिल करेंगे, एक टेबलस्पून पानी और थोड़ा सा हरा धनिया शामिल करके इन जो सैंडविचेस की कोटिंग कर लेंगे अंडे के साथ। उसके बाद आप मैदा ले लें, उसके साथ इसको डिप कर लें, जिससे ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी रहेंगे। जो थोड़ा सा धनिया और अंडा बच गया था, ये मैंने टॉपिंग पे भी लगा दिया है, ताकि ये सैंडविचेस देखने में भी अच्छे लगे और थोड़ा सा मैंने कुटी मिर्च के, कुटी हुई लाल मिर्च के साथ इसकी गार्निशिंग भी कर दी है। अब हमने गर्म ऑयल के अंदर ये सैंडविचेस डाल देने चारों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन हो जाने तक फ्राई करना है। तो इस तरह हमारे ये मज़ेदार से सैंडविचेस तो तैयार हो चुके हैं। इसको आप रैप कर लें, बच्चों के लंच बॉक्स में पैक कर लें और बहुत ही टेस्टफुल मज़ेदार किस्म का एक तो लंच बॉक्स आइडिया आपसे मैंने शेयर कर दिया है। बच्चे इंशाल्लाह ये लंच बहुत शौक़ से खाएंगे, बहुत हेल्दी भी है ये रेसिपी और बच्चों को इंशाल्लाह बेहद पसंद आएगी। कटिंग करने के बाद अब हम इसको पैक कर देते हैं और इस तरह एक आइडिया मैंने आपसे शेयर कर दिया और बिल्कुल इसी तरीके से हम अपने दूसरे आइडिया की तरफ चलते हैं। लंच बॉक्स बनाने का दूसरा आइडिया ये है कि आप उसी मटेरियल के अंदर शामिल कर दें ब्रेड क्रम्स और उसके बाद ब्रेड क्रम्स हमने हाफ़ कप के करीब इसके अंदर शामिल किए हैं और हाफ़ टी स्पून इसमें चाट मसाला पाउडर शामिल कर दें ताकि क्रम्स का जो हमने मटेरियल एक्स्ट्रा ऐड किया ना तो उसकी वजह से मटेरियल फीका सा ना हो जाए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरह हमारी ये डो दोबारा से तैयार हो चुकी है। उसी डो को हमने दोबारा से यूटिलाइज़ कर लिए और अब हमने क्या करना है, हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लेना है और इसकी शेप सेट कर लेनी है। एक शेप तो मैं बना रही हूँ cutlets की, यानी कि कबाब की शेप की तरह की बना रही हूँ। कबाब बनाते हुए अगर आप इसके अंदर अंडे का स्लाइस रख देते हैं या टमाटर का स्लाइस रख देते हैं, अगर बच्चे पसंद करते हैं तो भी ये cutlets बहुत ज़्यादा मज़ेदार हो जाएंगे और एक अलग किस्म का लंच तैयार हो जाएगा। और दूसरा जो हम लंच तैयार करेंगे वो हमने इसी मटेरियल के बना लेने हैं nuggets की शेप, ये देखें। और इस तरीके से भी आप इस लंच बॉक्स को तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे आधे मैंने cutlets की शेप बना ली, यानी कि कबाबों की शेप बना ली और आधे मैंने nuggets की शेप बना दी है। दो तरह के लंच बॉक्स हमारे और तैयार हो चुके हैं। और अब हमने अंडा लेकर इसके अंदर एक टेबलस्पून पानी शामिल किया है, एक चुटकी नमक शामिल करके तो इन nuggets की एक कोटिंग कर देंगे अंडे के अंदर। और उसके बाद एक हमने प्लेट ले ली है ब्रेड क्रम्स की। तो अंडे की कोटिंग करने के बाद खुश्क हाथों से हमने ब्रेड क्रम्स लगा देने हैं। अगर आप खुश्क हाथों का इस्तेमाल करेंगे ना तो ये क्रम्स ख़राब नहीं होंगे और आप ढेर सारे nuggets इसे तैयार कर सकते हैं। इस तरह बनाए गए nuggets बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और मज़ेदार बनेंगे। और जो हमने cutlets तैयार किए थे, यानी कि कबाब की शेप तैयार की थी, उसको जस्ट अंडे के साथ ही डिप करके हम फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से ये दो किस्म के लंच बॉक्स तैयार हो जाएंगे। बच्चों के अलग अलग फ्लेवर्स होते हैं, अलग अलग टेस्ट होते हैं, तो आप अपने बच्चों के टेस्ट के हिसाब से एक ही मटेरियल से तीन तरह के लंच बॉक्स तैयार कर सकते हैं। और इसके अलावा ये सारी प्रेपरेशन आप रात के वक्त कर लें, ब्रेड क्रम्स लगा कर रख लें और मॉर्निंग के टाइम इनको फ्राई कर लें तो भी आपका काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, क्योंकि मॉर्निंग में अमूमन टाइम बहुत थोड़ा होता है। तो आप ये कोटिंग शोटिंग करके सारा मटेरियल रेडी करके कोटिंग वगैरह करके रात को ही फ्रिज में रख लेंगे तो क्या होगा कि सारे ब्रेड क्रम्स अच्छे से इसके ऊपर चिपक जाएंगे। जब आप इनको फ्राई करेंगे ना तो ये ब्रेड क्रम्ब ऑयल के अंदर बिखर कर ऑयल को भी ख़राब नहीं करेंगे और आपका काम भी आसान हो जाएगा। आप फटाफट से बच्चों के लंच बॉक्स भी तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ऑयल को गर्म कर लिया है और उसके बाद हमने इसके अंदर nuggets शामिल कर दिए हैं।
एक साइड जैसे ही क्रिस्पी हो जाएगी, गोल्डन हो जाएगी, साइड चेंज कर देंगे और दूसरी साइड पे पलट कर उसको भी गोल्डन कर लेंगे और दोनों साइड को क्रिस्पी और गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। और इसी दौरान में बस आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। शेयर करना इसलिए ज़रूरी होता है ताकि बाकी लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें और ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स होती हैं, बहुत यूज़फुल इसके अंदर तरीके होते हैं। तो अगर आप बता देंगे तो दूसरों का भी भला हो जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम वॉच करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक फ़ौरन से पहुंच सके, जो बिल्कुल फ्री है। तो nuggets हमने फ्राई कर लिए हैं, इसी तरह हम कबाब भी फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से गोल्डन और क्रिस्पी हो जाने तक इनको फ्राई करेंगे और इस तरह हमारे दो किस्म के लंच बॉक्स तैयार हो जाएंगे। और तीसरा लंच बॉक्स हमने सैंडविच का तैयार कर लिया है। तो आपको मेरे आइडियाज़ कैसे लग रहे हैं ज़रूर बताइएगा और आपने ज़रूर ट्राई भी करने हैं। ये जो हमने cutlets तैयार किया ना, इसके अंदर आप बच्चों के टेस्ट के अकॉर्डिंग फिलिंग कर सकते हैं। इन कबाबों के अंदर आप टमाटर का स्लाइस रख दें या बॉयल अंडे का स्लाइस रखने के साथ साथ चीज़ का भी स्लाइस रख के इसको फिल करके तो ये कबाब फ्राई कर सकते हैं। कबाबों को भी हमने बिल्कुल इसी तरह से क्रिस्पी और गोल्डन हो जाने तक फ्राई करना है। जैसे ही क्रिस्पी हो जाएं इन कबाबों को भी निकाल लें और अपने lunch box तैयार कर लें। तो ये nuggets का हमने lunch box तैयार कर लिया, इसी तरह कबाबों का भी lunch box तैयार करते हैं। केचप या मायोनीज़ की सॉस रखना चाहते हैं तो वो रखें और पैक कर लें। बच्चों को लंच में दीजिए, इंशाल्लाह ये lunch box खाली ही आएंगे, बहुत शौक़ से खाएंगे, हेल्दी भी हैं, मज़ेदार भी हैं और आपको तीन तीन किस्म के आइडिया एक ही मटेरियल से मिल जाएंगे। इसके साथ ही बस इजाज़त दीजिए, फिर हाजिर होंगे इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।